हे फ्रेंड्स, फिर से एक ज़बरदस्त कंपनी बताने वाला हूँ जिसमें इन फ्यूचर बहुत तगड़ी ग्रोथ आपको देखने को मिल सकती है। और देखिए, बहुत मेहनत लगती है यार इतने अच्छे अच्छे स्टॉक्स ढूंढने में, और ऐसे ही स्टॉक्स हमारे चैनल पर आपको बताए जाते हैं। तो प्लीज़ एक लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि ऐसे ही वीडियो हमारे चैनल पर आपको मिलती रहती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, कौन सी कंपनी है, क्या करती है, इसको देख लेते हैं। लेकिन सबसे पहले देखेंगे शेयर होल्डिंग पैटर्न। देखिए सत्तावन पॉइंट चौंसठ था, सत्तावन पॉइंट चौंसठ है, कोई बात नहीं, हमेशा इतना रहा। यहाँ देखते हैं तो चार था, चार से गिरकर वन पॉइंट नाइन टू आ गया था, फिर वन पॉइंट सेवन वन आ गया था, लेकिन फिर से अगेन three point one eight percent हो गया। बहुत अच्छी बात है। इसके बाद फिर देखेंगे तो यहाँ देखिए आप, यहाँ तो कभी कम हुआ ही नहीं, सत्रह, उन्नीस, बीस, बाईस और अब बत्तीस पॉइंट सिक्स नाइन। तो शानदार एंट्री डी आई आई कर रहे हैं इसके अंदर। और पब्लिक के पास क्या था, बीस था, क्या रह गया, छः रह गया, कुछ नहीं बचा पब्लिक के पास। सारा का सारा माल डी आई आई ने उठा लिया है इनका, और एफ आई आई ने भी अच्छी खासी एंट्री बना ली है। पब्लिक के से सारा माल ले लिया गया है। क्यों? क्योंकि कंपनी बहुत अच्छी ग्रोथ आगे दिखाने वाली है। क्या करती है कंपनी, कौन सी कंपनी है, देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। देखिए पहले देखते हैं कंपाउंड सेल्स ग्रोथ। पिछले दस साल से तो कोई भी डाटा नहीं है, लेकिन पिछले पाँच साल से आठ परसेंट, चार, पिछले तीन साल से चार परसेंट, लेकिन अब की बार देखिए चालीस परसेंट। मतलब अब जो है कंपनी स्टार्ट हो गई है एक अच्छे प्रॉफिट की ओर, अच्छी सेल्स की ओर चल रही है। पिछले पाँच साल की प्रॉफिट ग्रोथ देखें बारह परसेंट, तीन साल की इकतीस और इस साल छब्बीस परसेंट। जिस हिसाब से कामकाज बढ़ा है उस हिसाब से अभी प्रॉफिट कम है। शानदार है, देखो प्रॉफिट बढ़ेगा क्योंकि सेल्स बढ़ी है। और सी ए जी आर भी नहीं दिया है कुछ, एक साल का दिया है सड़सठ परसेंट। आर ओ ई देखें रिटर्न ऑन इक्विटी तो अच्छी खासी है, तीस परसेंट के आसपास हमेशा बनी हुई है। कंपनी की सेल्स देखिए छः सौ करोड़ हुआ करती थी, एक हज़ार करोड़ पहुंच गई है। कंपनी के प्रॉफिट देखें पच्चीस करोड़ के हुआ करते थे, एक सौ इक्यावन करोड़ के पहुंच गए हैं दो हज़ार चौदह से अब तक छः गुना हो चुके हैं, सिर्फ, अ, आठ सालों में छः गुना प्रॉफिट हो चुके हैं। और ई पी एस दस का हुआ करता था, इकतीस का हुआ, तीस का हुआ, चौबीस का हुआ, अब हो गया है पचपन पॉइंट पचपन का। बहुत ही शानदार ई पी एस में भी बढ़ोतरी एक। अगर हम कर्जे की बात करें और रिजर्व की, तो कंपनी के पास कभी हुआ करते थे माइनस में चौबीस करोड़ के रिजर्व और बोरोइंग होती थी छः सौ करोड़ की, मतलब छः सौ करोड़ के कर्जे हुए करते थे। लेकिन ये रिजर्व माइनस से अब ये प्लस में आ चुके हैं, पाँच सौ अट्ठारह करोड़ के प्लस हो चुके हैं और बोरोइंग जो है छः सौ करोड़ से घटकर रह गई है दो सौ तेईस करोड़।
तो बहुत अच्छा खासा एक इम्प्रूव देखने को मिल रहा है हमें बैलेंस शीट में भी, रिजर्व बढ़ते हुए दिख रहे हैं और कर्जा कम होते हुए दिख रहा है कंपनी का। देखिए यहाँ देख लेते हैं कंपनी का नाम रोलेक्स रिंग्स लिमिटेड, ये हमारी कंपनी है। सिर्फ और सिर्फ 5300 करोड़ की कंपनी, उन्नीस सौ इकहत्तर रुपये प्राइस है। 2199 हाई गया था, नौ सौ पचानवे लो, बुक वैल्यू 200 की है, 35 का पी है तो ठीक ठाक पी है, 40 से नीचे सस्ता ही माना जाता है। आर ओ ई है 29 का, आर ओ सी इकतीस का, फेस वैल्यू 10 की है, तो हो सकता है कि स्प्लिट भी देखने से मिल जाए इन फ्यूचर। कंपनी का अगर चार्ट देखें तो हमेशा से अच्छा रहा, ऊपर की ही ओर है। देखिए तो यहाँ गया, फिर यहाँ थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आई, फिर ऊपर गया, फिर थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग, फिर ऊपर, फिर नीचे, तो ये प्रॉफिट बुकिंग चलती रहती है। और अब देखेंगे तो अब इसमें जो है फिर से एक प्रॉफिट बुकिंग आ चुकी है। ये देखिए यहाँ से जैसे गए और ये यहाँ से नीचे को यहाँ प्रॉफिट बुकिंग आ चुकी है। अब फिर से यहाँ से ये 1900 के लेवल से फिर से ऊपर की ओर आपको भागता हुआ दिखाई देगा। कंपनी के कुछ प्रोज और कॉन्स देख लेते हैं। तो देखेंगे, देखिए company is expected to give quarter, ठीक है, तो मतलब एक अच्छा क्वार्टर रिजल्ट कंपनी का एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि आएगा। और पिछले 3 सालों का अगर आर ओ ई देखें तो 27% से बढ़ा है, बहुत शानदार है। कुछ कॉन्स भी हैं, बुक वैल्यू से 9.85 टाइम ऊपर ट्रेड कर रहा है, तो ये हो जाता है क्योंकि जब कंपनी के प्रॉफिट्स बढ़ते हैं तो ये बढ़ जाता है, इसमें कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। साथ ही साथ ये कॉन्स में लिखी होती चीज़, लेकिन ये एक तरह से प्रोज ही मान सकते हैं, क्योंकि देखिए कंपनी जो है रिपोर्टिंग रिपीट प्रॉफिट प्रॉफिट कर रही है, लेकिन कंपनी जो है डिविडेंड नहीं देती है। सेल्स ग्रोथ थोड़ी कम है, सेल्स ग्रोथ इसीलिए कम है क्योंकि बीच में जो है अच्छी सेल्स नहीं हुई थी कंपनी की, पर अब जो है अच्छी सेल्स कंपनी कर रही है। तो दोस्तों आज ये हमारी कंपनी थी जिसके बारे में हमने बताया आपको। देखिए वीडियो अच्छी लगी हुई तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।